नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Commonwealth Games 2022 के मेडल टेबल के बारे में और आपको बताएंगे कि किस प्रकार से अब Commonwealth Games के समापन के बाद टेबल देखने को मिल रही है। भारत कितने पोजीशन पर है, पहले पोजीशन पर कौन है और किस पोजीशन पर कौन सा देश है। ऐसे में आप इस वीडियो को लास्ट तक अवश्य देखिएगा, लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को शेयर और लाइक अवश्य करिएगा और ऐसे वीडियोज और ऐसे ही जानकारी भरे वीडियोस देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और शुरुआत करते हैं मेडल टेबल के बारे में जानना। शुरुआत करते हैं पहली पोजीशन के साथ। पहली पोजीशन है ऑस्ट्रेलिया के पास। ऑस्ट्रेलिया पहली पोजीशन पर है, जिनके पास कुल मिलाकर 178 मेडल्स है, जिनमें से 67 गोल्ड, सत्तावन सिल्वर और चौपन ब्रॉन्ज मेडल है। वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सेकंड पोजीशन के बारे में। सेकंड पोजीशन पर है इंग्लैंड। इंग्लैंड के पास 176 मेडल है। आपको बता दें इंग्लैंड के पास सत्तावन गोल्ड, छियासठ सिल्वर और तिरपन ब्रॉन्ज मेडल है। वही वीडियो में हम आगे बढ़े और बात करें तीसरे पोजीशन के बारे में तो तीसरे नंबर पर है कनाडा। कनाडा के पास कुल मिलाकर बानवे मेडल है, जिनमें से 26 गोल्ड, 32 सिल्वर और 34 ब्रॉन्ज है। वही चौथी पोजीशन पर है अपना देश भारत। भारत है चौथी पोजीशन पर। भारत के पास कुल मिलाकर 61 मेडल है, जिनमें से 22 गोल्ड, 16 सिल्वर और 23 ब्रॉन्ज मेडल है। और पांचवें नंबर पर है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड के पास उनपचास मेडल है, जिनमें से 20 गोल्ड, 12 सिल्वर और 17 ब्रॉन्ज मेडल है। छठी पोजीशन पर है स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड के पास कुल मिलाकर इक्यावन मेडल्स है, जिनमें से 13 गोल्ड, 11 सिल्वर और 27 ब्रॉन्ज मेडल है। वही सातवें नंबर पर है नाइजीरिया। नाइजीरिया के पास कुल मिलाकर 35 मेडल है। वही बात करें कि कौन से मेडल कितने हैं तो आपको बता दें गोल्ड 12, सिल्वर 9 और ब्रॉन्ज मेडल 9 है। वहीं आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आठवीं पोजीशन के बारे में। आठवीं पोजीशन पर वेल्स है, जिनके पास कुल मिलाकर 28 मेडल है। गोल्ड मेडल 8 है, सिल्वर 6 और ब्रॉन्ज मेडल 14 है। वहीं वीडियो में हम आगे बढ़े और नौवीं पोजीशन के बारे में बात करें तो आपको बता दें नाइन्थ पोजीशन पर है साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका के पास कुल मिलाकर 27 मेडल है, 7 गोल्ड मेडल, 9 सिल्वर मेडल और 11 ब्रॉन्ज मेडल है। वही दसवें पोजीशन की बात करें तो दसवें पोजीशन पर है मलेशिया। मलेशिया के पास 23 मेडल है, जिनमें से 7 गोल्ड, 8 सिल्वर और 8 ही ब्रॉन्ज मेडल है। वीडियो में हम आगे बढ़ जाते हैं और बात कर लेते हैं टॉप 10 के बाद कौन-कौन आता है। इलेवेंथ नंबर पर है नॉर्दर्न आयरलैंड। नॉर्दर्न आयरलैंड के पास कुल मिलाकर 18 मेडल है, जिनमें से 7 गोल्ड, 7 सिल्वर और 4 ब्रॉन्ज मेडल है। बारहवें नंबर पर है जमाइका। जमाइका के पास 6 गोल्ड, 6 सिल्वर और 3 ब्रॉन्ज मेडल है। कुल मिलाकर जमाइका के पास 15 मेडल है। वहीं केन्या के पास 6 मेडल है गोल्ड, 5 सिल्वर और 10 ब्रॉन्ज मेडल है। कुल मिलाकर केन्या के खाते में जो है 21 मेडल गए हैं अब तक। वहीं सिंगापुर की बात करें तो सिंगापुर के पास कुल मिलाकर 12 मेडल है, जिनमें से 4 ही गोल्ड, 4 ही सिल्वर और 4 ही ब्रॉन्ज मेडल है। इनके बाद नाम आता है ट्रिनिडाड एंड टोबागो का। इनके पास कुल मिलाकर जो मेडल देखने को मिल रहे हैं वो है 6, जिनमें से 3 गोल्ड, 2 सिल्वर और 1 ब्रॉन्ज मेडल है। सिक्सटीन्थ पोजीशन पर युगांडा है। युगांडा के पास कुल 5 मेडल है, जिनमें से 3 गोल्ड और 2 ब्रॉन्ज मेडल है। इनके पास सिल्वर मेडल एक भी नहीं है। सत्रहवें नंबर पर है साइप्रस। इनके पास कुल मिलाकर 11 मेडल है, जिनमें से 2 गोल्ड, 3 सिल्वर और 6 ब्रॉन्ज मेडल है। वहीं 18वें नंबर पर है पाकिस्तान। पाकिस्तान के पास 8 मेडल है, जिनमें से 2 गोल्ड, 3 सिल्वर और 3 ही ब्रॉन्ज मेडल है। समोआ जो कि 19वें नंबर पर है, इनके पास 1 गोल्ड मेडल और 4 सिल्वर मेडल है। इस प्रकार से कुल मिलाकर समोआ जो कि 19वें नंबर पर है, इनके पास 5 मेडल है। 20वें नंबर पर जॉइंट पोजीशन है बारबाडोस, कैमरून और जाम्बिया की, यानी कि 3 कंट्रीज एक ही पोजीशन पर है और इन तीनों के ही पास 3 मेडल है और तीनों के ही पास 1 गोल्ड, 1 ब्रॉन्ज और 1 ही सिल्वर मेडल है। आगे बढ़े और बात करें 23वें पोजीशन की तो आपको बता दें 23वें पोजीशन पर 2 कंट्रीज है, ग्रेनाडा और द बहामाज। इन दोनों के ही पास 2 मेडल है और 1 सिल्वर और 1 गोल्ड मेडल दोनों के पास है। 25वें नंबर पर बरमूडा है। बरमूडा के पास 2 मेडल है, जिनमें से 1 गोल्ड और 1 ब्रॉन्ज मेडल है। और अगर ट्वेंटी सिक्स्थ पोजीशन की बात करी जाए तो 26वें नंबर पर है ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड। इनके पास 1 मेडल है जो कि गोल्ड मेडल है। वहीं 27वें नंबर पर मॉरिशस है। मॉरिशस के पास कुल मिलाकर 5 मेडल है, जिनमें से 3 सिल्वर और 2 ब्रॉन्ज मेडल है। 28वें नंबर पर घाना है। घाना के पास 5 मेडल है, इनके पास 2 सिल्वर और 3 ब्रॉन्ज मेडल है। वहीं 29वें नंबर पर फिजी है। फिजी के पास 2 ब्रॉन्ज और 2 सिल्वर मेडल है, कुल मिलाकर 4 मेडल है।
आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं तीसवें नंबर पोजीशन पर। तो तीसवें नंबर पर है मोजाम्बिको। इनके पास कुल मिलाकर तीन मेडल है, जिनमें से दो सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल है। इकतीसवें नंबर पर नाम आता है श्रीलंका का। श्रीलंका के पास चार मेडल है, जिनमें से एक सिल्वर और तीन ब्रॉन्ज मेडल है। वहीं बत्तीसवें नंबर पर है टंजानिया। इनके पास भी तीन मेडल है और इनके पास जो है एक सिल्वर और दो ब्रॉन्ज मेडल है। वहीं तैंतीसवें नंबर पर बोट्सवाना का नाम आता है। इनके पास से दो मेडल, एक ही ब्रॉन्ज और एक ही सिल्वर मेडल। वहीं तैंतीसवें नंबर पर एक और कंट्री है जो कि है ग्वेरनसी। इनके पास भी दो मेडल है, एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल। वहीं बात करें अगर हम पैंतीसवें पोजीशन की, तो पैंतीसवें पोजीशन पर कुल मिलाकर चार कंट्रीज है। चार कंट्रीज कौन कौन सी है तो आपको बता दें, Dominica, Papua New Guinea, Saint Lucia और द गैम्बिया। इन चारों के ही पास एक एक मेडल है जो कि सिल्वर मेडल है। वहीं उनचालीसवें नंबर पर है नामीबिया। नामीबिया के पास कुल मिलाकर चार मेडल है, लेकिन चारों के चारों ब्रॉन्ज मेडल है। चालीसवें नंबर पर भी है चार कंट्रीज, माल्टा, नोरो और न्यू और वेनाटू। इन सब के पास एक मेडल है जो कि ब्रॉन्ज मेडल है। इस प्रकार से ये थी पूरी लिस्ट जिसमें हमने आपको बताया कि कौन किस नंबर पर है। अगला वीडियो हम लेकर आएंगे जिसमें हम आपको बताएंगे कि हमारे भारत से किस खिलाड़ी ने कौन सा मेडल जीता है। आपको बता दें भारत चौथे नंबर पर रहा है इकसठ मेडल के साथ, जिनमें से 22 गोल्ड, 16 सिल्वर और 23 ब्रॉन्ज मेडल है। भारत के खिलाड़ियों ने इस बार काफी अच्छा प्रदर्शन किया है और कुल मिलाकर इकसठ मेडल जीते हैं। अगले वीडियो में जैसा कि हमने आपको बताया, बात कर रहे होंगे कि किस खिलाड़ी ने कौन सा मेडल जीता है। पूरी लिस्ट आपके लिए लेकर आएंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दें आपको लिस्ट मिलेगी कहाँ, education India live dot com website आप सर्च करेंगे, गूगल पर सर्च करेंगे Education India live dot com और वहां पर आप पूरी जानकारी देख पाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही था। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी न जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।